नमस्कार दोस्तों, मैं Ramchandra Singh Bajya आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, वर्तमान समय में कोरोना जो वायरस है इसका काफ़ी खतरा चल रहा है, तो मेरी आप सभी से अपील है कि आप सभी जो है सोशल डिस्टेंस रखें और कोरोना वायरस से बचने के लिए जो जो उपाय राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार हमें बता रही है उनका आवश्यक रूप से पालन करें। अब बढ़ते हैं हम अपने वीडियो की ओर। दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में आपको शेयर मार्केट से जुड़ी हुई कुछ जानकारी बताऊंगा और आपको मैं 11 ऐसे स्टॉक बताऊंगा जिनमें आप निवेश करके आने वाले समय में अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, मार्केट में अगले सेकंड या अगले जस्ट आने वाले समय में क्या होगा कोई नहीं जानता। सिर्फ संभावनाएं व्यक्त की जाती हैं कि ये होगा, ऐसे होगा या ऐसे होगा, लेकिन हम अपने पैसे को अपने दिमाग से सही जगह, सही कंपनियों में, अच्छी क्वालिटी कंपनियों में इन्वेस्ट करके और अच्छा पैसा आने वाले समय में बना सकते हैं। देखिए, मैं आपको सबसे पहले येस बैंक का एक एग्जाम्पल दूंगा जो मेरे लिए खुद के लिए मैंने खुद ने निवेश किया और जब वो स्टॉक लगातार गिरता गया तो मुझे भी ऐसे लगने लगा था कि शायद मेरा पैसा जो है बहुत बुरी तरीके से कम हो रहा था। मैंने येस बैंक में 150 के लेवल पे निवेश स्टार्ट किया था। 150 से स्टॉक 120 पे आया, तो फिर मैंने, लेकिन मेरी एक आदत रही है कि हमेशा मैं किसी भी स्टॉक में एक साथ पैसा नहीं डालता हूँ। और अगर आपको भी मार्केट से अच्छा पैसा बनाना है तो आप भी कभी भी किसी एक स्टॉक में या किसी एक सेक्टर में अपना पूरा निवेश ना करें। तो जब येस बैंक 120 पे आया या 100 के ऊपर आया तो मैंने कुछ अमाउंट उसमें और ऐड किया, फिर वह गिरता हुआ 60 के ऊपर आ गया। तो फिर मैंने उसके अंदर, चूँकि लॉस तो जो है आपको मालूम है 150 से जब 60 रुपये पे आ गया तो कितना लॉस हो गया, बट मैंने 60 रुपये के ऊपर उसमें कुछ निवेश और किया स्मॉल क्वांटिटीज में। जब वह 40 रुपये पे आया तो मैंने कुछ ज़्यादा अमाउंट, थोड़ा सा और अमाउंट जो है उसके अंदर डाला। मेरा एवरेज जो है लगभग 70 रुपये आ गया, मतलब एक शेयर का प्राइस सेवेंटी रुपीज़ आ गया एवरेज। देखिए, फंड रेजिंग की लगातार खबर आ रही थी येस बैंक में कि जल्दी ही जो है इसमें फंड, देखिए येस बैंक एक बहुत अच्छा बैंक है, इसकी जो टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत अच्छी है।
यूपीआई ट्रांजैक्शन को लेकर भी इसके जो है नंबर वन बैंक है। और टेक्नोलॉजी और जो कस्टमर जो सर्विस है बहुत अच्छी है। बट इसमें प्रॉब्लम क्या थी कि इन्होंने जो लोन जो है कॉरपोरेट सेक्टर को दिए, वो ऐसी कंपनियों को दिए जो लगभग दिवालिया घोषित हो रही हैं या दिवालिया घोषित हो चुकी हैं। क्योंकि वो पैसा वहाँ से आ नहीं रहा तो फंड की इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ गई थी। और राणा कपूर एंड फैमिली ने अपने कुछ जो भी उनके कारण थे, अभी उसके ऊपर जो है सेबी ईडी जो है कार्रवाई कर रही है कि जो भी रिजल्ट आके, तो उन्होंने कैसे लोन बांटे, उसकी वजह से इसका बहुत सारा लोन जो है एनपीए हो गया। तो फंड की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। रवनीत गिल आए इसके बाद में। रवनीत गिल जो ने बहुत सारी कोशिशें की, बट वो फंड रेजिंग के लिए जो है पैसा नहीं जुटा पाया। जैसे येस बैंक में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आती फंड रेजिंग को लेकर, स्टॉक एकदम से 40 परसेंट पचास परसेंट अप होता था। एक बार चालीस रुपये से सत्तर रुपये अस्सी रुपये तक गया था, फिर वापस डाउन होके आ गया। तो मुझे ऐसा लगता था कि येस बैंक जो है इसके अंदर कहीं ना कहीं से फंड रेजिंग होगी, एक आशावादी था इसको लेकर मैं, और आने वाले समय में जल्दी इसके लेकर कुछ, क्योंकि येस बैंक का फेल होना हमारी इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा धक्का लग सकता था। तो मुझे एक आशा थी कि अगर लास्ट में अगर कुछ नहीं होगा तो गवर्नमेंट जो है या आरबीआई जो है इसको लेकर कोई स्टेप्स उठाएगी, यानी येस बैंक को डूबने नहीं दिया जाएगा, ऐसा मेरा मानना था। इसलिए मैं इसमें लगातार इन्वेस्ट कर रहा था। देखिए एक दिन ऐसा आया कि येस बैंक पाँच रुपये पे आ गया स्टॉक, पाँच रुपये पैंसठ पैसे पे। मैंने उसी टाइम पर कुछ अमाउंट इसके अंदर जो है, कुछ नहीं थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट जो है इसके अंदर डाला और आठ रुपये, नौ रुपये, दस रुपये के ऊपर जो है मैंने जो है बड़ी क्वांटिटी जो है इसके अंदर ले ली। मेरा एवरेज जो है अभी ट्वेंटी एट रुपीज़ है और स्टॉक अभी पचास रुपये पे चल रहा है। मतलब मेरा पैसा यूँ मानिए कि डबल हो गया। पच्चीस परसेंट जो पैसा है वो मैं निकाल भी लिया जो मैंने लगाया था, यानी मैंने जो अमाउंट येस बैंक में लगाया वो पच्चीस परसेंट में निकल भी गया और मेरे पास में अभी भी सेवेंटी फाइव परसेंट जो है शेयर है। हर कोई येस बैंक में यही कर रहा है। देखिए एसबीआई जो है इसमें एक बड़ी हिस्सेदारी खरीद रहा है इस बैंक में और बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर रहा है टेन रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से। अब इसमें बहुत सारे bank H D F C, Axis, I C I C I, Kotak Mahindra bank, ये सब जो है लाइन लगा के खड़े हो गए कि हमें भी जो है इसमें स्टेक चाहिए, हम इतने हज़ार करोड़ लगाएंगे, कोई बोला दो हज़ार करोड़ लगाएंगे, कोई बोल रहा है छः सौ करोड़, तीन सौ करोड़, इस प्रकार से। क्योंकि उनको मालूम है कि दस रुपये के हिसाब से उनको शेयर मिल रहा है, मार्केट प्राइस के अंदर अगर उनका पच्चीस परसेंट भी वो बेच देंगे पचास साठ रुपये के अंदर, तो वो जो अमाउंट लगा रहे हैं वो तो उसके पच्चीस परसेंट में ही उसका निकल आएगा और सेवेंटी फाइव परसेंट फिर भी उनकी होल्डिंग रहेगी।
क्योंकि सबको मालूम है कि बैंक के अंदर सिर्फ फंड की प्रॉब्लम है, बाकी बैंक की जो टेक्नोलॉजी, उसके जो कस्टमर्स, उसकी जो सर्विसेज बहुत अच्छी हैं। तो जैसे ही फंड की प्रॉब्लम दूर होगी तो बैंक ऑटोमेटिकली जो है आने वाले समय में अच्छी ग्रोथ करेगा। और गवर्नमेंट और आरबीआई खुद इसको लेकर काफ़ी जो है स्टेप्स उठा रही है। एक अच्छा सीईओ जो है श्री प्रशांत कुमार को नियुक्त कर दिया गया है, अच्छा बोर्ड बना दिया गया है, तो आने वाले टाइम में अच्छा ग्रोथ देखने को मिली। इसीलिए हर कोई येस बैंक में निवेश के लिए आगे आ रहा है। तो ये तो हो गई येस बैंक की बात। तो आप जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करें तो आपका खुद का एक एनालिसिस होना चाहिए कि ये जो कंपनी है क्या इसमें निवेश सुरक्षित है या नहीं है। और देखिए, कई बार अच्छी कंपनी भी अगर किसी कारण से या जो मार्केट में वॉलेटिलिटी आती है उसकी वजह से अगर उसका स्टॉक लगातार डाउन हो रहा होता है तो आप उसको एवरेज करिए। जब आप उसे एवरेज करेंगे तो ही उसमें अच्छा पैसा बना पाएंगे। अब मैं आपको कुछ 11 स्टॉक ऐसे बताने वाला हूं जो अभी ग्लोबली कोरोना वायरस का जो इफेक्ट चल रहा है उसकी वजह से मार्केट में एक पैनिक बना हुआ है। उस पैनिक की वजह से वो अच्छे स्टॉक भी जो है अपने बावन वीक लो पर आ गए हैं या बहुत ज़्यादा गिर चुके हैं। देखिए, जैसे ही मार्केट में मार्केट में जैसे ही अच्छी खबरें आएंगी या जैसे ही कोरोना वायरस का जो प्रभाव है दूर होगा, मार्केट अचानक से रिकवर होगा और ये स्टॉक जो है एकदम से ऊपर जाएंगे और आपको बहुत अच्छा शानदार रिटर्न जो है देंगे। देखिए, मेरा जो ये वीडियो है ये केवल आपके नॉलेज के लिए और इन्फॉर्मेशन के लिए है। मैं इसमें किसी स्टॉक को खरीदने या बेचने की पर्सनली व्यक्तिगत रूप से कोई आपको सलाह नहीं दे रहा हूँ। यह आपके खुद के स्वविवेक के ऊपर है, सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए अपनी जानकारी जो है साझा कर रहा हूँ। सबसे पहले है HDFCBank। देखिए, प्राइवेट सेक्टर का बहुत अच्छा और सबसे बड़ा बैंक है जिसका अभी प्राइस 900 से 950 चल रहा है, ठीक है। तो आप नौ सौ रुपये प्रति शेयर या साढ़े नौ सौ की रेंज में अगर इसको लेते हैं तो आने वाले समय में आपको एक बहुत अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। सेकंड जो हमारा स्टॉक है वह है RelianceIndustries। देखिए, स्टॉक के बारे में आपको मालूम है अट्ठारह सौ रुपये तक चला गया था, अभी करंट में नौ सौ से हज़ार रुपये के बीच में ट्रेड कर रहा है ये। तो आप अगर नौ सौ से हज़ार रुपये के बीच में अगर इस स्टॉक को लेते हैं तो इसमें भी आपको आने वाले समय में बहुत अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। तीसरा स्टॉक है हमारा TataMotors। देखिए, वन सेवेंटी फाइव, एक सौ नब्बे तक ये स्टॉक जा चुका है, अभी करंट में सेवेंटी फाइव रुपये पे ट्रेड हो रहा है आज की डेट में, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव जो रुपीज़ है, सत्तर से लेके सेवेंटी फाइव या एट्टी रुपीज़ के बीच में अगर आपको ये स्टॉक मिलता है तो आने वाले टाइम में आपको बहुत अच्छा रिटर्न जो है देखने को इसमें मिलेगा।
फिर है MothersonSumi. देखिए ये भी एक ऑटो कंपनी है और सभी जो ऑटोमोबाइल कंपनी है उनको अपनी ये जो है कंपनी पार्ट्स देती है, ठीक है, और यूरोप वगैरह में या अदर कंट्रीज में जो है पार्ट्स की सप्लाई करती है, ठीक है। तो इसका शेयर भी जो है अभी पैंसठ रुपये के लगभग ट्रेड कर रहा है। तो इस प्राइस के ऊपर ये जो शेयर है ये भी आपको आने वाले समय में बहुत अच्छा रिटर्न देगा। अगला शेयर है हमारा आईसीआईसीआई बैंक पाँच नंबर पर। देखिए आईसीआईसीआई बैंक भी एक प्राइवेट सेक्टर का काफ़ी अच्छा और दिग्गज बैंक है। यह अभी लगभग सवा तीन सौ रुपये या तीन सौ तीस रुपये के या चालीस रुपये के लगभग ट्रेड कर रहा है। अगर आपको ये तीन सौ पच्चीस से लेकर साढ़े तीन सौ की रेंज में मिलता है तो आप इस स्टॉक को ले सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं और ये भी आपको अच्छा रिटर्न देगा। अगला है आपको येस बैंक। देखिए येस बैंक अगर आपको चालीस से लेकर पैंतालीस रुपये पचास रुपये के बीच में अगर आपको मिलता है या इससे सस्ता मिलता है तो इसको भी आप जो है ऐड कर सकते हैं। लेकिन इसको लेने से पहले ये ध्यान रखेंगे कि इसमें तीन साल का लॉकिंग पीरियड भी है। तो अगर आपको आपको जो है लंबे समय तक निवेश करना है तो येस बैंक में निवेश करें। अगला है कोटक महिंद्रा बैंक। देखिए ये भी एक काफ़ी अच्छा बैंक है प्राइवेट सेक्टर का और इसका जो शेयर है वह है अभी 1200 के या साढ़े बारह सौ के करीब जो है ट्रेड कर रहा है। तो अगर 1200 के लगभग प्राइस में ये है शेयर आपको मिलता है तो इसे भी लेने में आपको काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है और आने वाले समय में अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। अगला बैंक है जम्मू एंड कश्मीर बैंक। देखिए ये जो बैंक है काफ़ी नीचे गिर चुका है, कारण कोरोना वायरस इफेक्ट और इसका कुछ एनपीए भी बढ़ गया था। बट देखिए रिस्की स्टॉक है, तेरह चौदह रुपये पर है, लेकिन आने वाले टाइम में अभी इसका जो है क्वार्टरली जो रिजल्ट रिजल्ट जो देखा है उसमें ठीक ठाक है। पिछली जो तिमाही थी उसमें इनको घाटा हुआ था, बट अब की बार जो है इसने जो है प्रॉफिटेबल जो है दिसंबर जो क्वार्टर के जो रिजल्ट दिए उसमें प्रॉफिटेबल जो है रिजल्ट दिए हैं। तेरह चौदह रुपये के लगभग दस से लेके तेरह चौदह रुपये के बीच में अगर आपको ये स्टॉक मिलता है तो इसको भी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। अगला है एविएशन सेक्टर का स्टॉक स्पाइस जेट। देखिए कोरोना वायरस की जैसी खबरें आई एविएशन सेक्टर के जो स्टॉक है बुरी तरह से गिर गए, क्योंकि आपको मालूम है कि भाई जब एविएशन एयरलाइंस जो हैं चलेंगी नहीं तो प्रॉफिट कहाँ से आएगा, इसलिए ये स्टॉक जो है गिरकर डेढ़ सौ रुपये से गिर के पैंतीस रुपये पे आ गया है। तो आप स्मॉल क्वांटिटीज़ में, अब देखिए स्मॉल क्वांटिटी हर इंसान के लिए अलग-अलग हो सकती है, किसी के लिए क्या अमाउंट हो सकता है, किसी के लिए क्या, वो अपनी कैपेसिटी के आधार पर है। तो आप स्पाइस जेट को भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लीजिए। आने वाले टाइम में जैसे ही कोरोना वायरस का इफेक्ट दूर होगा, एयरलाइंस जो है अपनी उड़ानें रेगुलर कर देंगी। इस स्टॉक के अंदर बहुत अच्छा बाउंस बैक देखने को मिलेगा, अपसाइड मिलेगा। तो पैंतीस रुपये के हिसाब से ये शेयर भी परचेज करने में बहुत अच्छा फ़ायदा है। इससे कम में मिलता है तो और भी अच्छी बात है। अगला है आइडिया, वोडाफोन आइडिया कंपनी। देखिए, यह एक बहुत रिस्की शेयर है। जो रिस्क नहीं लेना चाहते वो इस शेयर को ना खरीदें, बट अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो तीन रुपये से साढ़े तीन रुपये के बीच में आप इस स्टॉक को बाय करें, स्मॉल क्वांटिटीज में शेयर खरीदें। अगर मान लीजिए एजीआर की वजह से कंपनी बंद हो गई तो फिर आपका लॉस होना ही होना है। बट अगर एजीआर को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से या सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगर टेलीकॉम कंपनियों को आने वाले समय में कोई राहत मिल सकती है तो उसकी वजह से इस स्टॉक के अंदर बहुत अच्छा जो है अपसाइड देखने को मिलेगा। ये एक मल्टी बैगर शेयर भी आपके लिए बन सकता है, बट रिस्क भी है। तो आइडिया वोडाफोन आप अपने रिस्क के आधार पर ले सकते हैं, बट मल्टी बैगर बन सकता है। आपको लॉस भी हो सकता है और मल्टी बैगर भी बन सकता है। आप अपने हिसाब से इसका शेयर जो है डिसाइड करें। अगला है पंजाब नेशनल बैंक। देखिए, पैंतीस रुपये से चालीस रुपये के ऊपर ये शेयर आ चुका है। सरकारी कंपनी है, सरकारी बैंक है। कुछ दिक्कतें थी जो सॉर्ट आउट होने वाली हैं या हो चुकी हैं, यूँ मान लीजिए। आने वाले टाइम में अच्छे रिजल्ट्स आएंगे तो इस स्टॉक में भी जो है मूवमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि दो तीन बैंकों का जो है विलय इसमें कर दिया गया है, तो उसकी वजह से जो है अपसाइड रहेगा ये स्टॉक भी। अगला है आईटीसी कंपनी। देखिए, जो तंबाकू जो प्रोडक्ट्स हैं उसके ऊपर जो टैक्सेस बढ़ाए गए और कुछ कोरोना वायरस के इफेक्ट की वजह से ये शेयर जो है डेढ़ सौ रुपये तक आ गया है। आपको अगर ये शेयर डेढ़ सौ से वन सेवेंटी फाइव के बीच में अगर आप इसको बाय करते हैं, आने वाले समय में जैसे ही मार्केट जो है रिकवर होगा, इस शेयर के अंदर भी बहुत अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है। तो ये जो 11 शेयर मैंने आपको बताए, आप इनमें अपना निवेश अपने हिसाब से स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज में अब से स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए, आने वाले समय में अगर कोरोना वायरस के इफेक्ट की वजह से मार्केट अगर क्रैश होता है तो अगर ये शेयर अगर डाउन भी जा सकते हैं, जो मैंने रेट बताई उनसे डाउन जा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, थोड़ी क्वांटिटीज इसमें और ऐड करनी है और आप इन्हें एवरेज करते जाएं। जैसे ही मार्केट रिकवरी में आएगा उसके बाद में वो जो आपने एवरेज किया है उसका प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा और आपको बहुत अच्छा शानदार जो है रिटर्न देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, मैंने आपको आज जो है YesBank और इन 11 Stocks के बारे में अपनी जानकारी जो है आपसे साझा की है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।